Hello everyone, welcome to Suman kitchen. आज बनाएंगे देसी स्टाइल में सब्जी सेम फली की। यहाँ पे दो कलर में हमने सेम फली लिया है, थोड़ा सा ग्रीन, थोड़ा सा यहाँ पे रेडनेस पे है। आपको जो भी फली मिले वो आप ले लीजिए और बनाने का तरीका सेम रहेगा। तो सबसे पहले हम फली को कट कर लेंगे, या सॉफ्ट फली है तो इस तरीके से आप तोड़ भी सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे आप तोड़ लीजिए या चाकू से कट कर लीजिए। इसके साइडों से सबसे पहले हम थोड़ा सा कट लगाएंगे इस तरीके से, और उसके बाद से इसमें साइडों में रेसे होते हैं उसे भी निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से तोड़ेंगे तो रेसे निकल जाएंगे। ये फली ना बिल्कुल सॉफ्ट है इसलिए इसमें से रेसे नहीं निकल रहे हैं। ये देखिए, तो इसी तरीके से सारे फली को आप चाकू के हेल्प से कट कर लीजिए या हाथों से इसे तोड़ लीजिए। ये देखिए इस तरीके से रेसे निकलेंगे साइडों से। और फिर इसे बड़ा या छोटा साइज़, जो भी साइज़ आपको पसंद हो उस तरीके से आप इसे तोड़ लीजिए। ये देखिए, तो चलिए सारे फली को हम तोड़ लेते हैं। इस तरीके के पीसेज में छोटा या बड़ा सारे फली को हम तोड़ लेंगे। उसके बाद हम मिलते हैं। तो यहाँ पे सारे फली को हमने तोड़ लिया है। ये देखिए इस तरीके से रेसे निकले हैं। और फली की साइज़ फिर से वापस बता रही हूँ कि अपने पसंद के हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं। अब फली हमने तोड़ लिया है, इसके लिए थोड़े से मसाले तैयार कर लेते हैं। तो एक मिक्सी जार में हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा और यहाँ पे पाँच से छः काली मिर्च डाल देंगे, आधी चम्मच राई डालेंगे और यहाँ पे आधा इंच अदरक का टुकड़ा डाल दे रहे हैं, दो हरी मिर्च डाल रहे हैं और थोड़ा सा इसमें हम धनिया डाल देंगे। उसके बाद से पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ डालेंगे। जितना लहसुन डालेंगे उतना ही अच्छा सब्जी बनेगा। पीस लेते हैं। तो यहाँ पे इसका पेस्ट तैयार हो चुका है। गैस पे एक कढ़ाई हमने रखा है और डालेंगे छोटे चम्मच से पाँच से छः चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और तीन से चार पिंच इसमें हम डालेंगे हींग। अच्छे से तड़क जाने के बाद यानी कुछ सेकंड हम इसे भून लेंगे। जीरा का कलर चेंज होते ही इसमें बाकी हम डालेंगे सब्जी। तो यहाँ पे देखिए कलर चेंज हो चुका है। जो फली हमने लिया है उसे अब डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पे तेल में फ्राई करेंगे इस तरीके से चलाते हुए। इस तरीके से यदि आप सब्जी बनाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, एक बार ट्राई कीजिएगा। दो मिनट भूनने के बाद इसमें दो बड़े साइज के आलू को धोकर और इसको हमने कट कर लिया है, उसे भी डाल देंगे। और चलिए इसे भी हम एक दो मिनट के लिए और फ्राई कर लेते हैं जब तक फली का कलर चेंज ना हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। तो इसे हमने चला लिया है, ढक देते हैं थोड़े देर के लिए और उसके बाद से हम एक दो मिनट के लिए ढक कर इसे भून लेते हैं।
तो कवर कर दिया है मैंने, छोड़ देते हैं दो से तीन मिनट के लिए। और चलिए चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे फली का कलर एकदम से चेंज हो चुका है और अच्छे से आलू और फली फ्राई हो चुका है। तो अब इसके अंदर हम मसाले डालेंगे। सबसे पहले स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। आधी चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। स्वाद के अनुसार से इसमें रेड चिली डाल दीजिए। मैं छोटी चम्मच से आधी चम्मच डाल रही हूँ। उसके बाद जो हमने पीसकर मसाले रखे थे उसे डाल देंगे। तो ये देखिए, सारे मसालों को हमने डाल दिया है और इसे अच्छे तरीके से हम भूनेंगे। तो ये चलाते हुए हम मसालों को तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम है ना, वो लो और मीडियम रखेंगे हम। तो इसी तरीके से चलाते हुए अच्छे से इसे भूनें। देखिए कलर भी चेंज होने लग गया है और मसाले अच्छे से भून चुके हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी, पाँच छः चम्मच के करीब हम पानी डाल देते हैं ताकि मसाले और अच्छे से पक जाएं। इसे मिक्स करेंगे और कवर करके इन मसालों को हम पकाएंगे। तो मसाले लगभग भून चुके हैं, थोड़ा सा और पका लेते हैं। जितना अच्छे से मसाले भूनेंगे ना उतना ही अच्छा स्वाद आएगा सब्जी का। तो ये देखिए तीन चार मिनट हमने ढक कर भी इसे पका लिया है और मसाले अच्छे तरीके से भून चुके हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो सब्जी है ना वो भी कुक होने लग गया है। ये देखिए आलू बिल्कुल कुक हो चुका है, थोड़ा सा ये पाँच से दस परसेंट के करीब बचा है। तो अब हम डाल देंगे टमाटर। टमाटर आप लास्ट में डालिए, नहीं तो क्या होता है ना कि खट्टे की वजह से आलू जो है गलता नहीं है जल्दी से। तो टमाटर डाल के हमने एक दो मिनट के लिए और पका लिया है ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर भी अच्छे से यहाँ पे पक चुका है। तो ये आप चाहे ना तो बस ये सब्जी यहीं पे बंद करके सर्व कर सकते हैं, क्योंकि सूखी सब्जी तैयार हो चुका है। लेकिन मुझे ग्रेवी वाली सब्जी बनानी है तो मैं थोड़ा सा पानी डालकर इसे पकाऊंगी। तो यहाँ पे छोटे गिलास से एक गिलास में पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे चार से पाँच मिनट के लिए और पका लेते हैं। तो पाँच मिनट हो चुका है, चलिए चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी है। यहाँ पे हम थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। सब्जी में गरम मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। सब्जी बनकर रेडी है। सब्सक्राइब कीजिए।